अध्याय नौ रासायनिक सूत्र और मोल संकल्पना Chemical Formula and Mole Concept हम जानते हैं कि दो या दो से अधिक तत्व आपस में क्रिया करके योगिक बनाते हैं ये योगिक तत्वों के पर्माणों के निश्चित संख्याओं के आपस में संयोग से बनते हैं हम पानी, नमक, शक्कर, खाने का सोडा, इत्यादी पदार्थों का उपयोग करते हैं ये सभी पदार्थ योगिक हैं हमने पहले भी सूत्र कैसे बनते हैं सीखा है आईए हम योगिक के सूत्रों के बारे में और विस्तार से समझे सहसंयोजी योगिकों के सूत्र Formula of Covalent Compounds हमने विभिन सहसंयोजी योगिकों जैसे कारबन डायक्साइट, पानी, अमोनिया आदी में बनने वाले बंद के बारे में सीखा है कारबन डायक्साइट अणु में एक कारबन के दो-दो इलेक्ट्रोनों का सहभाजन दो अलग-अलग अउक्सीजन परमाणूं के दो-दो इलेक्ट्रोनों के साथ होता है जैसा कि चित्रानुसार दिखाया गया है यदी हम कारबन डायक्साइट के अणु में एक और उक्सीजन परमाणूं को जोड़ना चाहें तो उसकी किस पर्माणू से इलेक्ट्रोनों को साजा करनी की संभावना होगी? पहली या कि वा कार्बन पर्माणू से साजा करें दूसरी या कि वा ओक्सीजन पर्माणू से साजा करें ओक्सीजन परमाणू कार्बन परमाणू से इलेक्ट्रोन साजा नहीं कर सकेगा क्योंकि कार्बन के दोनों इलेक्ट्रोन युगमों का सहभाजन दो ओक्सीजन परमाणूं से हो चुका है और वह अक्रिय गैस विन्यास प्राप्त कर चुका है जैसा कि चित्रनुसार दिखाया गया है यदि हम आक्सीजन परमाणू के साथ अत्रिक्त आक्सीजन के सहभाजन पर विचार करें जैसा कि चित्रनुसार दिखाया गया है तो यह भी संभव नहीं है क्योंकि इससे अत्रिक्त ऑक्सीजन परमाणू पर इलेक्ट्रोनों की संख्या तो 8 हो जाएगी परन्तु पहले ऑक्सीजन परमाणू पर इलेक्ट्रोनों की संख्या 10 हो जाएगी जबकि उसके अंतिम कोश में इलेक्ट्रोनों की अधिक्तम संख्या 8 ही हो सकती है अता यहां पर अत्रिक्त आक्सीजन परमाणू के साथ इलेक्ट्रोनों का सहभाजन नहीं हो सकता है इसलिए CO3 योगिक बननी की संभावना नहीं है कारबन का एक परमाणू और आक्सीजन के दो परमाणू ही मिलकर एक स्थाई योगिक बनाएंगे जिसका सूत्र CO2 होगा इसे प्रकार अन्योगिकों के सूत्र भी लिखे जा सकते हैं इसके लिए हमें तत्तों के प्रतीक एवम उनकी संयोजन छमताएं ग्यात होनी चाहिए